Hello friends, welcome to Knowledge Mall. आज की वीडियो में देखेंगे हम लोग संडे स्पेशल में Bihar si दरोगा के लिए 100 क्वेश्चंस का सेट, जिसमें कि आपको GK GS and current affairs के टोटल 100 क्वेश्चन MCQ मिलेंगे। और हाँ, इसमें जितने भी क्वेश्चंस हैं आपको इसकी pdf जो है हमारे साइट पे दे दी जाएगी, आप वहां से pdf चाहे तो डाउनलोड भी कर सकते हैं। साइट की लिंक आपको यहाँ पे दे दी गई है, चाहे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी आपको मिल जाएगी। तो चलिए लगाते हैं टेस्ट। क्वेश्चन है दिया गया कि आयात एवं निर्यात पर लगाए जाने वाले कर को किस नाम से जाना जाता है? आंसर हो जाएगा सीमा शुल्क या फिर सीमा कर, ऑप्शन नंबर सी। आयात और निर्यात पर यानी कि जो वस्तुएं देश से बाहर जाती है या फिर देश से बाहर की वस्तुएं हमारे देश में आती है, यानी कि सीधे तौर पे कहा जाए तो आयात और निर्यात आप इसे कह सकते हैं। तो इस पर जो शुल्क लगाया जाता है उसे हम लोग सीमा शुल्क कहते हैं। सीमा शुल्क जो है एक अप्रत्यक्ष कर है और सीमा शुल्क केंद्र सरकार के द्वारा आरोपित एवं एकत्र किया जाता है, लेकिन इसका जो विभाजन विभाजित किया जाता है वो वित्त आयोग की सिफारिश के आधार पर केंद्र और राज्य में विभाजित किया जाता है। नेक्स्ट है क्वेश्चन कि गौतम बुद्ध के समय का प्रसिद्ध वैद्य जीवक किसके दरबार से संबंधित था? आंसर हो जाएगा इसका बिंबिसार, ऑप्शन नंबर डी। तो याद रखिए कि गौतम बुद्ध के समय का जो प्रसिद्ध वैद्य जीवक था किसके दरबार में संबंधित या किसके दरबार से संबंधित था? तो बिंबिसार के दरबार से संबंधित था। क्वेश्चन है अगला कि रंगोली भारत के किस क्षेत्र की प्रमुख लोक कला शैली है? आंसर हो जाएगा इसका महाराष्ट्र, ऑप्शन नंबर बी, कि रंगोली एक लोक कला शैली है और यह किस क्षेत्र से संबंधित है? तो महाराष्ट्र से। क्वेश्चन है अगला कि भारत में आर्थिक सर्वेक्षण किसके द्वारा प्रकाशित किया जाता है? आंसर हो जाएगा इसका वित्त मंत्रालय द्वारा, ऑप्शन नंबर सी। क्वेश्चन है अगला कि वर्ष 2011 की जनगणना के जनगणना आयुक्त, 2011 में जो जनगणना हुई उसके जनगणना आयुक्त निम्न में से कौन थे? आंसर हो जाएगा doctor C Chandramouli, option number A, कि 2011 की जनगणना में जनगणना आयुक्त कौन थे? तो के sorry doctor C Chandramouli. Next है क्वेश्चन कि भारत का प्राचीनतम विशाल उद्योग निम्न में से कौन सा है? आंसर हो जाएगा सूती कपड़ा, ऑप्शन नंबर डी। भारत का प्राचीनतम विशाल उद्योग कौन सा है? तो वो है सूती कपड़ा। नेक्स्ट है क्वेश्चन कि भारत की सबसे अधिक क्षेत्र में कौन सी मिट्टी फैली हुई है?
आंसर हो जाएगा इसका जलोढ़ मिट्टी, ऑप्शन नंबर बी। कि भारत में अगर सबसे अधिक क्षेत्र में कोई मिट्टी कौन सी फैली हुई है तो आंसर क्या हो जाएगा? जलोढ़ मिट्टी। इसे हम लोग एलुवियल सॉइल भी कहते हैं और ये जो है नदियों द्वारा लाई गई मिट्टी होती है। क्वेश्चन है अगला कि राज्यसभा के सदस्य चुने जाते हैं। इसमें लॉन्ग ऑप्शन है तो आप वीडियो को पॉज करके सारे ऑप्शन अच्छे से पढ़ लें। आंसर हो जाएगा इसका राज्यों की विधानसभाओं के द्वारा, यानी राज्यसभा के जो सदस्य चुने जाते हैं वो राज्यों की विधानसभाओं के द्वारा चुने जाते हैं। क्वेश्चन है कि किस देश को जुलाई 2019 में विश्व स्वास्थ्य संगठन द्वारा खसरा मुक्त घोषित कर दिया गया है? आंसर हो जाएगा श्रीलंका, ऑप्शन नंबर सी। कि श्रीलंका को जो है जुलाई 2019 में विश्व स्वास्थ्य संगठन द्वारा खसरा मुक्त घोषित किया गया है। क्वेश्चन है अगला कि अम्लीय मृदा में उगने वाले पौधे को क्या कहते हैं? आंसर हो जाएगा ऑक्सिलोफाइट, ऑप्शन नंबर ए। कि अम्लीय मृदा में उगने वाले पौधे को क्या कहते हैं? ऑक्सिलोफाइट। अगर आपसे नमकीन पूछे तब आपका आंसर क्या हो जाएगा? हेलोफाइट, ये लेकिन यहाँ पे अम्लीय मृदा है। क्वेश्चन है अगला कि हुंडरू जलप्रपात किस नदी पर स्थित है? आंसर हो जाएगा इसका स्वर्ण रेखा नदी पर, ऑप्शन नंबर बी। कि हुंडरू जलप्रपात जो है स्वर्ण रेखा नदी पर स्थित है और ये झारखंड में है। क्वेश्चन है अगला कि पंचायती राज प्रणाली किस सूची में है या किस सूची के अंतर्गत आते हैं? आंसर हो जाएगा राज्य सूची, ऑप्शन नंबर बी। क्वेश्चन है अगला कि भारतीय संविधान में अवशिष्ट शक्तियां किसमें सम्मिलित होती हैं या फिर किसमें सम्मिलित हैं? आंसर हो जाएगा संसद। कि भारतीय संविधान में अवशिष्ट शक्तियां जो है संसद में निहित होती है या उसमें सम्मिलित होती है। क्वेश्चन है अगला कि मानव विकास सूचकांक 2018 की रिपोर्ट के अनुसार प्रथम रैंक किस देश का है? आंसर हो जाएगा नॉर्वे, ऑप्शन नंबर सी। कि मानव विकास सूचकांक जो है ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स 2018 के अनुसार प्रथम रैंक पर कौन सा देश है? तो वो है नॉर्वे। अगर इसमें भारत का स्थान पूछा जाए तो वो है 130वां स्थान। कितने देशों में? तो एक सौ नवासी देशों में। क्वेश्चन है अगला कि वरिष्ठ नागरिकों के लिए राष्ट्रीय वयोश्री योजना कौन से शहर से शुरू किया गया था? आंसर हो जाएगा इसका नेल्लोर, ऑप्शन नंबर डी। कि इसकी शुरुआत जो है आंध्र प्रदेश के नेल्लोर से 1 अप्रैल 2017 को ये शुरू की गई। क्वेश्चन है अगला कि संविधान के किस संशोधन में ग्राम सभा अस्तित्व में आया?
आंसर हो जाएगा तिहत्तरवां, ऑप्शन नंबर ए, कि तिहत्तरवां संविधान संशोधन में जो है ग्राम सभा अस्तित्व में आया। क्वेश्चन है अगला कि हड़प्पा स्थल दाइमाबाद भारत के किस राज्य में स्थित है? आंसर हो जाएगा Maharashtra, option number C. Daimabad Bharat के कौन से राज्य में स्थित है? तो महाराष्ट्र में। क्वेश्चन है अगला कि तकला मकान, या कहीं कहीं पे आपको माकन भी लिखा हुआ मिलेगा, तो तकला मकान मरुस्थल अवस्थित है कहाँ? आंसर हो जाएगा इसका चीन, ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट है क्वेश्चन, पारादीप बंदरगाह कहाँ स्थित है? आंसर हो जाएगा Orissa, option number B. Paradip बंदरगाह कहाँ स्थित है? तो उड़ीसा में। क्वेश्चन है अगला कि अशोक के किस अभिलेख में सभी संप्रदायों के लिए सहिष्णुता की बात कही गई है? आंसर हो जाएगा सातवां शिलालेख, ऑप्शन नंबर सी। अशोक के जो चौदह अभिलेख थे, शिलालेख थे, उसमें से सभी संप्रदायों के लिए सहिष्णुता की बात जो कही गई थी वो सातवें शिलालेख में कही गई थी। क्वेश्चन है अगला कि निम्नलिखित में से कौन सा मिलान गलत है? तो आप इसमें भी वीडियो को पॉज कर लें पहले, उसके बाद फिर इसका आंसर आप दीजिए। आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर डी कि ये मिलान जो है गलत है। सारेल का वृक्ष यहाँ पे दिया गया है एसिटिक एसिड, जबकि इसका सही आंसर होगा कि सारेल के वृक्ष से ऑक्सैलिक अम्ल जो है रिलीज होता है। बाकी खट्टे फलों में साइट्रिक एसिड होता है, घास व पत्ते में बेंजोइक एसिड और लाल चींटी में फॉर्मिक एसिड। अगला है क्वेश्चन कि मानव शरीर की सबसे छोटी अंतःस्रावी ग्रंथि निम्नलिखित में से कौन सी है? आंसर हो जाएगा इसका पीयूष ग्रंथि, pituitary gland, option number C. Question है अगला कि खदानों में अधिकांशतः विस्फोट होते हैं। आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर सी, हवा के साथ मीथेन के मिश्रण से। खदानों में जो विस्फोट होते हैं अधिकांशतः, तो वो किस कारण से? तो हवा के साथ मीथेन के मिश्रण से ही विस्फोट होते हैं। क्वेश्चन है अगला कि किसके शासनकाल में भारत में अंग्रेजी शिक्षा आरंभ की गई? आंसर हो जाएगा इसका Lord William Bentinck, option number A. अब इसमें कंफ्यूज मत होइएगा, क्योंकि अगर पूछा जाता है आपसे कि अंग्रेजी शिक्षा आरंभ करने का श्रेय किसे जाता है, तो वो तो आंसर हो जाएगा आपका मैकाले। कि या तो अगर पूछा जाए कि अंग्रेजी शिक्षा की शुरुआत किसने की, तब आपका आंसर क्या हो जाएगा? मैकाले। लेकिन अगर जैसे ही पूछे कि किसके शासनकाल में हुआ अंग्रेजी शिक्षा आरंभ, तब आपका आंसर हो जाएगा लॉर्ड विलियम बेंटिक। क्वेश्चन है अगला कि कैंसर के उपचार के लिए प्रयुक्त उत्कृष्ट गैस है कौन सी?
आंसर हो जाएगा इसका रेडॉन, ऑप्शन नंबर डी कि कैंसर के उपचार के लिए प्रयुक्त उत्कृष्ट गैस कौन सी है? तो रेडॉन है। क्वेश्चन है अगला कि राजत्व का सिद्धांत किसने स्थापित किया? आंसर हो जाएगा इसका बलबन, ऑप्शन नंबर सी। राजत्व का सिद्धांत किसने स्थापित किया? तो बलबन ने स्थापित किया। क्वेश्चन है अगला, भारत में जैव विविधता अधिनियम किस वर्ष पारित किया गया? आंसर हो जाएगा इसका 2002, ऑप्शन नंबर बी कि भारत में जैव विविधता अधिनियम जो है कौन से वर्ष में पारित किया गया? तो 2002 में। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत के किस नदी को जैविक मरुस्थल कहा जाता है? आंसर हो जाएगा दामोदर नदी को, ऑप्शन नंबर ए कि भारत के दामोदर नदी को जो है जैविक मरुस्थल के नाम से जाना जाता है या जैविक मरुस्थल कहा जाता है। क्वेश्चन है अगला कि एशिया कप का संबंध किस खेल से है? आंसर हो जाएगा क्रिकेट, ऑप्शन नंबर बी, और यह जो है इंग्लैंड और ऑस्ट्रेलिया के बीच खेला जाता है। क्वेश्चन है अगला कि लोकसभा में आंग्ल भारतीय समुदाय से सदस्य मनोनीत करने की शक्ति किसके पास है? आंसर हो जाएगा इसका राष्ट्रपति, ऑप्शन नंबर सी की लोकसभा में जो आंग्लीय भारतीय समुदाय के सदस्य दो सदस्य इसमें मनोनीत किए जाते हैं और ये किसके पास इसकी शक्ति है? तो राष्ट्रपति के पास। क्वेश्चन है अगला कि भारतीय फुटबॉल टीम के वर्तमान कोच कौन है? आंसर हो जाएगा इसका Igor Stimac, option number A कि ये जो है भारतीय फुटबॉल टीम के वर्तमान कोच हैं इगोर स्टमक और ये कहाँ के हैं? तो क्रोएशिया के। नेक्स्ट क्वेश्चन की योजना आयोग के स्थान पर नीति आयोग का गठन कब हुआ? आंसर हो जाएगा इसका 1 जनवरी 2015 को, ऑप्शन नंबर ए की योजना आयोग के स्थान पर नीति आयोग का गठन कब किया गया? तो 1 जनवरी 2015 को। क्वेश्चन है अगला कि साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी अक्षांश पर भारत के कितने राज्य अवस्थित हैं? आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर सी, 8 राज्य स्थित हैं। साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी अक्षांश सिर्फ यहाँ पे आपको दे दिया गया है, जबकि साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी अक्षांश को हम लोग कहते हैं कर्क रेखा और साढ़े तेईस डिग्री दक्षिणी अक्षांश को कहा जाता है मकर रेखा। तो अगर आपसे सीधे पूछा जाए कि कर्क रेखा पर भारत के कितने राज्य अवस्थित हैं तो आंसर क्या हो जाएगा? 8। नेक्स्ट है क्वेश्चन कि भारत के सर्वोच्च न्यायालय के कार्यवाहक मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति कौन करता है?
आंसर हो जाएगा इसका राष्ट्रपति, ऑप्शन नंबर सी, कि भारत के सर्वोच्च न्यायालय के कार्यवाहक मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति कौन करता है? तो ये राष्ट्रपति करता है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है इसी में कि सर्वोच्च न्यायालय के अन्य न्यायाधीश की नियुक्ति कौन करता है? तो आप ऑप्शन को अच्छे से पढ़ लीजिए। आंसर जो इसका हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, कि सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश के परामर्श से राष्ट्रपति करता है। क्वेश्चन है अगला कि all India tiger estimate report 2018 के अनुसार बिहार में बाघों की संख्या कितनी है? आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर सी 31, की all India tiger estimate report 2018 के अनुसार बिहार में जो बाघों की संख्या है वो कितनी है? तो वो 31 है। क्वेश्चन है कि ब्रिटेन के वर्तमान प्रधानमंत्री कौन है? आंसर हो जाएगा इसका Boris Johnson, option number B, Britain के वर्तमान प्रधानमंत्री बोरिस जॉनसन। अगला है क्वेश्चन, निम्न में से कौन सा राज्य अंग्रेजों के लिए दुधारू गाय था? आंसर हो जाएगा इसका Awadh, option number D. Question है अगला कि अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का तात्कालिक कारण क्या था? आंसर हो जाएगा धार्मिक कारण, ऑप्शन नंबर सी। धार्मिक कारण वो इसलिए क्योंकि इसका जो मुख्य कारण था वो चर्बी वाले कारतूस का उपयोग करना, जिसके कारण कि हिंदू और मुस्लिम दोनों में जो है ये धार्मिक कारण का आ, मतलब कि तात्कालिक कारण ये धार्मिक ही बना। क्वेश्चन है अगला कि किस अनुच्छेद के तहत संसद विधि द्वारा उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों के लिए वेतन, भत्ते व पेंशन, पेंशन संबंधी नियम निर्धारित करती है? आंसर हो जाएगा अनुच्छेद 221 कि अनुच्छेद 221 के तहत ही संसद विधि द्वारा उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों के लिए वेतन, भत्ते, पेंशन संबंधी नियम निर्धारित करती है। क्वेश्चन है कि चटगांव शस्त्रागार छापे के पीछे किस महान क्रांतिकारी का दिमाग था? आंसर हो जाएगा इसका Surya Sen, option number C. Next है क्वेश्चन कि भारत का आर्थिक सर्वेक्षण निम्नलिखित में से कौन सा मंत्रालय प्रकाशित करता है? आंसर हो जाएगा वित्त मंत्रालय, ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट है कि पुस्तक द स्कोप ऑफ हैप्पीनेस के लेखक कौन है?
आंसर हो जाएगा इसका Vijaya Lakshmi Pandit, option number D. Next है क्वेश्चन कि बंबई, मद्रास और कलकत्ता में उच्च न्यायालय की स्थापना कब की गई या कब हुई? आंसर हो जाएगा इसका 1862, ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट है क्वेश्चन कि भारत का स्थलीय सीमा कितने देशों के साथ लगा हुआ है? आंसर हो जाएगा इसका सात देशों के साथ, ऑप्शन नंबर ए। की भारत की स्थलीय सीमा जो है कितने देशों के साथ लगा हुआ है? तो सात देशों के साथ। अगला क्वेश्चन की सबसे छोटी समुद्री तटरेखा वाला राज्य कौन सा है? आंसर हो जाएगा गोवा, ऑप्शन नंबर बी। के अगर आपसे पूछे कि सबसे छोटी समुद्र तटरेखा वाला राज्य कौन है तो गोवा, और सबसे लंबी तटरेखा वाला कौन सा राज्य है तो गुजरात। क्वेश्चन है अगला कि चटकोरा नृत्य किस जनजाति का नृत्य है? आंसर हो जाएगा Kokru, option number C. Next है कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का प्रथम निर्वाचित यूरोपीय अध्यक्ष कौन थे? आंसर हो जाएगा इसका George Yule, option number B. कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम निर्वाचित यूरोपीय अध्यक्ष कौन थे? तो जॉर्ज यूले थे। क्वेश्चन है कि भारत का सबसे छोटा स्थलीय सीमा किस देश के साथ है? आंसर हो जाएगा इसका अफगानिस्तान, ऑप्शन नंबर सी। कि भारत का सबसे छोटा स्थलीय सीमा कौन से देश के साथ है? तो अफगानिस्तान के साथ है। नेक्स्ट है क्वेश्चन कि निम्न में से किसने अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को एक षड्यंत्र की संज्ञा दी? आंसर हो जाएगा सर जेम्स आउट्रम एवं डब्ल्यू टेलर ने, ऑप्शन नंबर ए। क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन सी मिट्टी चाय बागानों के लिए उपयुक्त है? आंसर हो जाएगा इसका अम्लीय मिट्टी, ऑप्शन नंबर ए। तो अगर हो सकता है कि आपके ऑप्शन में अम्लीय, क्षारीय इस तरह से करके ना दिया हुआ हो, तब आपका आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा लेटेराइट मिट्टी। क्वेश्चन है अगला कि अकबर के इच्छा अनुसार रामायण का फारसी में अनुवाद किसने किया था? आंसर हो जाएगा इसका Abdul Qadir Badayuni, option number C. Next है क्वेश्चन कि जलियांवाला बाग नरसंहार पर कांग्रेस जांच समिति की रिपोर्ट के प्रारूप लिखने का कार्य किसे सौंपा गया था? आंसर हो जाएगा इसका महात्मा गांधी को, ऑप्शन नंबर बी। क्वेश्चन है कि युद्ध अभ्यास वज्र प्रहार 2018 यह युद्ध अभ्यास किन दो देशों के बीच संपन्न हुआ?
आंसर हो जाएगा Bharat America, option number B. Question है कि उल्लू महोत्सव 2018 कहाँ मनाया गया? आंसर हो जाएगा इसका Pune, option number A. Next है क्वेश्चन कि राज्यसभा के पहले सभापति कौन थे? आंसर है doctor S Radhakrishnan, option number A. Rajya Sabha के पहले सभापति कौन थे? तो डॉक्टर एस राधाकृष्णन। क्वेश्चन है कि 21 जून को निम्नलिखित में से कौन सा दिवस मनाया जाता है? आंसर हो जाएगा इसका उपयुक्त सभी, ऑप्शन नंबर डी, कि अंतरराष्ट्रीय योग दिवस, विश्व संगीत दिवस और विश्व हाइड्रोग्राफी दिवस, ये तीनों के दिवस 21 जून को मनाए जाते हैं। क्वेश्चन है कि लेंज का नियम निम्नलिखित में से किसके लिए आवश्यक है? आंसर हो जाएगा इसका ऊर्जा का संरक्षण के लिए, ऑप्शन नंबर डी। अगला है क्वेश्चन कि भारत में सबसे अधिक बड़ी जनजाति समुदाय है कौन सी? आंसर हो जाएगा गोंड, ऑप्शन नंबर सी, कि भारत में सबसे अधिक बड़ी जनजाति समुदाय किसकी है? तो गोंड की। क्वेश्चन है अगला कि बंगाल का प्राचीन नाम क्या था? आंसर हो जाएगा इसका Gaur, option number C. Question है अगला कि निम्नलिखित में से कौन सा अंग वसा को तोड़कर कोलेस्ट्रॉल बना देता है? आंसर हो जाएगा यकृत। क्वेश्चन है कि यदि किसी व्यक्ति को उच्चतम न्यायालय में कोई जनहित याचिका लगानी हो तो याचिका किस भाषा में लिखी जानी चाहिए? आंसर हो जाएगा इसका केवल अंग्रेजी भाषा में, ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट है कि विक्टोरिया किस देश की राजधानी है? आंसर हो जाएगा Hong Kong, option number C. अगला है क्वेश्चन कि निम्न संविधान संशोधनों में से किस एक के अंतर्गत दिल्ली नेशनल कैपिटल क्षेत्र बना? आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, उनहत्तरवें संविधान संशोधन के द्वारा। अगला है क्वेश्चन कि प्रथम जैन संगीति या फिर सभा का आयोजन कहाँ हुआ था? आंसर हो जाएगा इसका Pataliputra, option number A. Question है कि वर्ष 2018 का सर्वश्रेष्ठ भारतीय फुटबॉलर का पुरस्कार किसे दिया गया?
आंसर हो जाएगा Sunil Chhetri, option number B. Question है कि कोपा अमेरिका कप जो कि फुटबॉल से संबंधित है 2019 किस देश ने जीता? आंसर हो जाएगा इसका ब्राजील, ऑप्शन नंबर ए। और इसमें अगर उपविजेता पूछा जाए तो आंसर हो जाएगा पेरू। क्वेश्चन है कि वर्ष 2019 की फॉर्चून ग्लोबल 500 सूची में विश्व का सबसे शीर्ष कंपनी कौन सा है? आंसर हो जाएगा इसका वालमार्ट, ऑप्शन नंबर बी। ये विश्व के स्तर पर है और अगर इसमें भारत में कौन सा है तो रिलायंस ग्रुप। क्वेश्चन है अगला कि 19 जुलाई 2019 को केंद्र सरकार ने किसे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का निजी सचिव नियुक्त किया? आंसर हो जाएगा इसका विवेक कुमार को, ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट है क्वेश्चन कि भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन द्वारा 22 जुलाई 2019 को चंद्रयान 2 लॉन्च किया गया, इसे जो है किस रॉकेट से लॉन्च किया गया? आंसर हो जाएगा option number C, GSLV mark three. Next है क्वेश्चन कि वर्ष 2017-18 में उत्पादन की दृष्टि से बिहार की सर्वाधिक महत्वपूर्ण फसल कौन सी रही? आंसर हो जाएगा इसका चावल, ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट है क्वेश्चन के हाल ही में भारतीय मूल की प्रीति पटेल किस देश की प्रथम गृह मंत्री बनी? आंसर है इसका ब्रिटेन की, ऑप्शन नंबर बी। क्वेश्चन है अगला कि त्रिवेणी नहर का उद्गम होता है या फिर उद्गम स्थल कौन सी नदी से है? आंसर हो जाएगा गंडक नदी से, ऑप्शन नंबर बी। क्वेश्चन है कि संयुक्त राष्ट्र संघ के द्वारा वर्ष 2019 को किस रूप के मतलब कि किस वर्ष के रूप में घोषित किया गया है? आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, देसी भाषाओं का अंतरराष्ट्रीय वर्ष के रूप में इसे घोषित किया गया है। क्वेश्चन है कि हिंदी बोलने वाली विश्व की प्रथम रोबोट कौन सी है या फिर कौन सा है? आंसर हो जाएगा इसका रश्मि, ऑप्शन नंबर ए। और इस रोबोट को जो है रांची के एक इंजीनियर ने बनाया है और यह हिंदी, इंग्लिश, मराठी और भोजपुरी भी भोजपुरी भाषा को भी बोलने में सक्षम है। क्वेश्चन है अगला कि अगस्त 2018 को किस राज्य सरकार द्वारा बालिका सशक्तिकरण हेतु मुख्यमंत्री कन्या उत्थान योजना प्रारंभ किया गया है?
आंसर हो जाएगा बिहार राज्य सरकार के द्वारा, ऑप्शन नंबर सी। क्वेश्चन है कि हॉकी पुरुष विश्व कप, ठीक है, हॉकी ये पुरुष में हॉकी विश्व कप 2018 का खिताब किसने जीता? आंसर हो जाएगा इसका Belgium, option number C. Question है अगला कि चालीसा मंडल का गठन किस शासक ने किया? आंसर हो जाएगा Iltutmish, option number C. Question है अगला कि सल्तनत काल में आमिर ए आखूर कहलाता था। आंसर हो जाएगा अश्वशाला का प्रमुख, कि सल्तनत काल में अश्वशाला के प्रमुख या फिर अश्वशाला के प्रधान को आमिर ए आखुर कहा जाता था। क्वेश्चन है कि भारतीय संविधान सभा के प्रथम दिन के अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की थी? आंसर हो जाएगा doctor Sachchidanand Sinha, option number D. और ये भारतीय संविधान सभा के अस्थायी सदस्य थे डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा। क्वेश्चन है अगला कि गुप्तकालीन कला का मुख्य केंद्र था। आंसर हो जाएगा मथुरा, ऑप्शन नंबर डी। की गुप्तकालीन कला का मुख्य केंद्र कौन सा था? तो मथुरा था। नेक्स्ट है क्वेश्चन कि आरएनए का मुख्य कार्य क्या है? आंसर हो जाएगा प्रोटीन संश्लेषण में सहायता करना, ऑप्शन नंबर बी। कि आरएनए का मुख्य कार्य क्या है? तो प्रोटीन संश्लेषण। क्वेश्चन है सहारा मरुस्थल से भूमध्य सागरीय प्रदेश की ओर चलने वाली गर्म धूल भरी पवन को क्या कहते हैं? आंसर हो जाएगा सिराको, ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन कि किस घास के मैदान में वृक्ष नहीं पाए जाते हैं? आंसर हो जाएगा steppe, option number A. Next है कि राष्ट्रीय चावल अनुसंधान केंद्र कहाँ स्थित है? आंसर हो जाएगा इसका Cuttack, option number D. Question है कि प्रोटीन बने होते हैं। आंसर है इसका अमीनो अम्ल के, ऑप्शन नंबर सी की प्रोटीन जो है बने होते हैं किसके? तो अमीनो अम्ल के। नेक्स्ट है क्वेश्चन कि 2018 में किसे मिस वर्ल्ड चुना गया? आंसर हो जाएगा इसका वेनिशा पोन्स डी लियोन को, ऑप्शन नंबर बी। कि 2018 का मिस वर्ल्ड किसे चुना गया? तो वेनिशा पोन्स डी लियोन और मानुषी चिल्लर को 2017 का मिस वर्ल्ड चुना गया था। क्वेश्चन है कि तजाकिस्तान की राजधानी कहाँ है? आंसर हो जाएगा इसका Dushanbe, option number C. Next है प्रथम चेरी ब्लॉसम महोत्सव कहाँ संपन्न हुआ?
आंसर है शिलोंग, ऑप्शन नंबर बी में। नेक्स्ट है कि हम्बोल्ट जलधारा दक्षिण अमेरिका के किस तट पर अवस्थित है? आंसर हो जाएगा पश्चिमी तट पर, ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट है बंगाल के एशियाटिक सोसाइटी की स्थापना किसने की थी? आंसर हो जाएगा सर विलियम्स जोन्स। अगला है क्वेश्चन की प्रस्तावना में स्वतंत्रता, समानता और बंधुत्व शब्द किस देश के संविधान से लिए गए हैं? आंसर हो जाएगा France, option number B. Next है कि प्रथम मैसूर युद्ध किसके बीच लड़ा गया? आंसर है ऑप्शन नंबर ए, ब्रिटिश और हैदर अली के बीच। क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन से मूल अधिकार केवल भारतीय नागरिकों को उपलब्ध है? कहने का मतलब है कि केवल भारतीय नागरिकों को ये ही उपलब्ध होगा, बल्कि विदेशी नागरिकों के लिए ये नहीं है। आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर डी कि अनुच्छेद 15, 16, 19, 29 ये ऑप्शन में है। एक और आप इसे याद रख लीजिए कि 30, ये सारे के सारे जो है केवल और केवल भारतीय नागरिकों के लिए उपलब्ध हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन कि भारतीय चुनाव प्रणाली, यहाँ पे चुनाव होगा, भारतीय चुनाव प्रणाली से जुड़े वीवीपैट में टी का क्या तात्पर्य है? आंसर हो जाएगा इसका ट्रायल, ऑप्शन नंबर सी। इसका फुल फॉर्म भी याद रख ले, हो सकता है इसमें टी के लिए पूछा गया, कहीं आपको ए के लिए पूछ दिया जाए। तो इसका जो फुल फॉर्म होता है वो होता है voter verifiable paper audit trail. और वीवीपैट का इस्तेमाल जो है पहली बार नागालैंड में किया गया था। क्वेश्चन है अगला कि अंतरराष्ट्रीय नशा मुक्त दिवस कब मनाया जाता है? आंसर हो जाएगा इसका 26 जून, ऑप्शन नंबर सी। कि अंतरराष्ट्रीय नशा मुक्त दिवस कब मनाया जाता है? तो 26 जून को मनाया जाता है। क्वेश्चन है अगला कि किस देश ने भारत के उच्चतम मूल्य जो कि 2000 रुपये, 5000 रुपये और दो सॉरी 500 रुपये और 200 रुपये के करेंसी नोट को अवैध घोषित कर दिया गया, यानी कि इन सारे नोटों पर वहां प्रतिबंध लगा दिया गया है। आंसर हो जाएगा इसका नेपाल, ऑप्शन नंबर बी। अगला है क्वेश्चन कि प्रांतों में द्वैत शासन प्रणाली किस अधिनियम के अंतर्गत लागू की गई थी? आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर सी, भारत शासन अधिनियम 1919 के अंतर्गत। क्वेश्चन है कि 29 जून 2019 को भारत में मनाया गया सांख्यिकी दिवस का विषय क्या था या फिर इसका थीम क्या था?
आंसर हो जाएगा इसका सतत विकास लक्ष्य, ऑप्शन नंबर बी। तो आई होप कि आज का टेस्ट आप लोगों का काफ़ी अच्छा रहा होगा और दिन ब दिन आप लोगों का टेस्ट बहुत ही अच्छा होता रहे, ऐसी मैं आशा करती हूँ। तो अगर वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ लाइक करें, कमेंट करें और इसे जितना ज़्यादा हो सके इसे शेयर करें। धन्यवाद।